हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक और नई वीडियो में। तो आज मैं आपको कुछ इस टाइप के, कुछ इस टाइप के, कुछ इस टाइप के व्लॉगिंग थंबनेल बनाना सिखाने वाला हूं, क्योंकि अगर आप व्लॉग वीडियो बनाते हो तो भाई आपका थंबनेल वहां पर अच्छा होना चाहिए। खासकर व्लॉगिंग कैटेगरी में अगर आपका थंबनेल अच्छा होगा तभी लोग आपकी व्लॉग के ऊपर क्लिक करेंगे, क्योंकि अगर आपका थंबनेल ही अच्छा नहीं होगा तो लोग आपके व्लॉग वीडियो पर क्लिक नहीं करेंगे और ना ही आपकी वीडियो पर व्यू जाएगा। और आज मैं आपको इसीलिए परफेक्ट व्लॉगिंग थंबनेल बनाना सिखाने वाला हूं, तो वीडियो बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल होने वाली है। मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि ऐसी वीडियो आपको यूट्यूब पर कहीं भी देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि आज मैं आपको जो चीज़ें बताने वाला हूं वो अभी तक आपको नहीं पता होंगी और आज मैं आपको हर एक चीज़ बताऊंगा, तो वीडियो बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल होने वाली है। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर मैंने अपनी मोबाइल स्क्रीन को ऑन कर लिया है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपने मोबाइल में पिक्सल लैब एप्लीकेशन को यहाँ से ओपन करना है। Then open करने के बाद में यहाँ पर आपको कैंसिल कर देना है। एंड अब आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आपको एक थ्री डॉट का आइकन दिखेगा, तो यहाँ से आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। एंड यहाँ पर आपको एक आइकन दिखेगा इमेज साइज का, तो यहाँ से आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। एंड यहाँ से हम यूट्यूब थंबनेल को यहाँ से ले लेंगे एंड यहाँ से आपको ओके के ऊपर क्लिक करना है। एंड अब जो हमारे थंबनेल का साइज होगा वो यहाँ पर रेडी हो चुका है। तो ये जो आपका कीवर्ड है, टेक्स्ट है आपका, इसको यहाँ से हम डिलीट कर देंगे। Then इसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पर यह जो आपको नीचे साइड में ऑप्शन दिख रहे हैं, यहाँ पर आपको थर्ड वाले आइकन पे क्लिक करना है। एंड जब आप लोग इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा इंपोर्ट का, तो यहाँ से आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। एंड यहाँ पर आपको जो भी फ़ोटो लेना है, जिस फोटो में आपको थंबनेल बनाना है, उसको आपको यहाँ से ले लेना है। तो यहाँ से मैं अपनी फ़ोटो को ले लूँगा। एंड फ़ोटो को लेने के बाद में यहाँ से आपको राइट के ऊपर क्लिक करना है। एंड यहाँ पर आपको इसको यहाँ से फुल स्क्रीन में यहाँ से कर देना है कुछ इस टाइप से, यहाँ पर मैंने कर दिया। Then इसके बाद में आपको क्या करना है, ये जो आपकी फ़ोटो है सबसे पहले आपको इसको यहाँ से लॉक करना है ताकि आपको कोई भी डिस्टर्ब वगैरह ना हो। तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर आपको एक लेयर का आइकन दिखेगा। अगर आप लोग यहाँ पर देखोगे तो ये जो आपको लेयर का आइकन दिख रहा है, आपको इसके ऊपर यहाँ से क्लिक करना है। एंड यहाँ पर आपको इसको लॉक कर देना है। एंड आपको फिर से लेयर वाले आइकन पे प्रेस करना है एंड ये इंटरफेस चला जाएगा। Then इसके बाद में हम लोग जो भी अपने थंबनेल में लिखना चाहते हैं वो आपको लिखना है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, यहाँ से आपको प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है एंड यहाँ से आपको टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। एंड यहाँ पर हमारे सामने एक न्यू टेक्स्ट आ जाएगा, तो इसमें आपको जो भी लिखना है वो आपको लिखना पड़ेगा। तो यहाँ से आपको इसके ऊपर डबल टैप करना है एंड आप लोग जो भी लिखना चाहते हो वो आपको यहाँ पर लिखना है। जैसे कि यहाँ पर मैं लिखूँगा my first vlog and यहाँ पर मैंने लिखा। एंड लिखने के बाद में आपको डन के ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ से आपको ओके के ऊपर क्लिक कर देना है। Then इसके बाद में इसका जो साइज है वो हम लोग थोड़ा सा यहाँ से बड़ा करेंगे। एंड यहाँ पर अब आपको जो नीचे साइड में ये वाला एक आइकन दिखेगा सेकंड नंबर पर, आपको इसके ऊपर यहाँ से क्लिक करना है। एंड यहाँ पर जो आपका टेस्ट होगा इसके जो सारे फीचर हैं वो यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, इसका जो फाउंट है वो हम लोग चेंज करेंगे, लेकिन आपको व्लॉगिंग कैटेगरी में कुछ यूनिक फाउंट का यूज करना है, जो कि मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में दे दूंगा। एंड मेरे Telegram से आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ से हम जाएंगे फाउंट में एंड यहाँ से आपको इस वाले फाउंट को ऐड करना है। इस फाउंट का Link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड यहाँ से मैं इस वाले फाउंट को यहाँ से मैं ऐड करूँगा। तो यहाँ से मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा एंड यहाँ से मैं ओके के ऊपर क्लिक कर दूंगा। एंड यहाँ पर जो हमारा फाउंट है वो यहाँ पर ऐड हो चुका है। एंड भाई ये जो फाउंट लगता है ये थोड़ा सा व्लॉगिंग टाइप का ही है, हर एक व्लॉगर इसी फाउंट का यूज करता है, आपने देखा होगा। तो इसका जो साइज है वो सबसे पहले हम थोड़ा सा बड़ा करेंगे एंड कुछ इतना। पहले मैं आपको बताऊंगा कि आपको नॉर्मल कैसे लिखना है, फिर मैं आपको बताऊंगा कि आपको अपने जैसे कि आपकी बॉडी है, आपको अपनी बॉडी के पीछे कैसे लिखना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। बट उससे पहले यहाँ पर जैसे कि आपको लिखना है my first vlog, तो यहाँ से आपको क्या करना है, इसको यहाँ पर आपको सेट कर देना है। एंड अब हम लोग इसकी कलर ग्रेडिंग करेंगे, तो यहाँ से आपको कलर में जाना है। एंड इसका अगर आप लोग कोई नॉर्मल कलर रखना चाहते हो तो यहाँ से आपको प्लस के ऊपर क्लिक करना है। एंड अगर आपको ग्रीन कलर का रखना है तो आप लोग यहाँ से रख सकते हो, इसको यहाँ से ओके के ऊपर क्लिक करना है। एंड अगर आपको येलो कलर का रखना है तो यहाँ से आप लोग येलो कलर कर सकते हो। लेकिन अगर आपको दो कलर ऐड करना है, आपको अपने टेस्ट में दो कलर ऐड करना है, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा ग्रेडियंट का, तो यहाँ से आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। एंड जब आप लोग इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर मैंने ऑलरेडी कलर क्रिएट करके रखा है। तो यहाँ पर आपको स्टार्टिंग में क्या करना है, सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको एक ब्लैक एंड व्हाइट वाले कलर को यहाँ से आपको ले लेना है। एंड यहाँ पर मैंने ले लिया, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। Then इसके बाद में आपको क्या करना है, आपको प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है। एंड ये जो हमारा व्हाइट वाला कलर है इसके ऊपर यहाँ पर आपको प्रेस करना है। एंड यहाँ पर आपको एक कलर का आइकन दिखेगा, ये वाला सबसे नीचे वाला, then आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। एंड यहाँ से हम इसको कर देंगे ग्रीन कलर का एंड कुछ इतना। एंड यहाँ से मैंने ओके के ऊपर क्लिक कर दूंगा। एंड यहाँ पर हमारा ग्रीन कलर ऐड हो चुका है। एंड ये जो वाला ब्लैक वाला कलर है इसमें हम ऐड करेंगे येलो कलर को, तो यहाँ से मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा एंड आपको इसके ऊपर प्रेस करना है। एंड आपको फिर से कलर के ऊपर यहाँ से क्लिक करना है। एंड यहाँ से हम कर देंगे येलो कलर का इसको। एंड यहाँ पर मैं थोड़ा सा और कर देता हूँ, थोड़ा सा लाइट कलर में एंड कुछ इतना। एंड यहाँ से मैं ओके के ऊपर क्लिक करूँगा। एंड यहाँ पर जो हमारा कलर है वो यहाँ पर रेडी हो चुका है। तो ये जो आपका येलो वाला कलर है आपको इसको थोड़ा सा ग्रीन साइड में कर देना, ताकि ये जो येलो कलर है वो आपके टेक्स्ट में ज़्यादा आए। तो यहाँ से आपको थोड़ा सा इसको इधर साइड में कर देना कुछ इतना। एंड यहाँ से आपको ओके के ऊपर क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पर जो हमारा कलर है वो यहाँ पर रेडी हो चुका है, लेकिन येलो कलर जो है वो हमारे टेस्ट में थोड़ा सा अभी भी कम है। तो यहाँ से हम प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे एंड येलो कलर को आपको थोड़ा सा इधर साइड में कर देना है, इधर साइड में। तो यहाँ से मैं इसको थोड़ा सा और कर दूंगा कुछ इतना। एंड यहाँ से मैं ओके के ऊपर क्लिक कर दूंगा एंड अब सही है। तो यहाँ से मैं राइट के ऊपर क्लिक करूँगा एंड अब इसकी जो शैडो वगैरह होती है वो हम लोग यहाँ से ऐड करेंगे। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना है, इस ट्रैक को यहाँ से आपको ऐड करना है। तो यहाँ पर आपको इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ से हम इसको ऑन कर देंगे एंड इसको आपको थोड़ा सा यहाँ से बढ़ा देना है, कुछ इतना हम लोग बढ़ा देंगे एंड कुछ इतना। Then इसके बाद में आपको क्या करना है, इसका अगर आप लोग कलर यहाँ से चेंज करोगे तो अच्छा नहीं लगेगा। जैसे कि यहाँ से मैं चेंज करूँगा तो ये बिल्कुल बेकार लगेगा। तो यहाँ से हम डार्क ही कलर रखेंगे, ब्लैक कलर को एंड यहाँ से मैं राइट के ऊपर क्लिक करूँगा। Then इसके बाद में जैसे कि अगर आपको इसकी शैडो ऐड करना है तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से आपको शैडो के ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ से हम इसको ऑन कर देंगे। एंड अब अगर आप लोग इसको यहाँ से ऑन करोगे तो यहाँ पर जो हमारी शैडो होगी वो यहाँ पर ऐड हो जाएगी। तो इसको हम लोग थोड़ा सा नीचे साइड में ऐड करेंगे कुछ यहाँ पर। Then इसका जो कलर है यहाँ से मैं येलो करके देखता हूँ एंड अगर मैं यहाँ से येलो करता हूँ तो देखने में बहुत ही अच्छा लगता है एंड कुछ इतना। Then इसके बाद में हम राइट के ऊपर क्लिक करेंगे एंड या जो हमारे स्ट्रैक है इसको हम लोग यहाँ से थोड़ा सा और बढ़ा देंगे, सॉरी इतना हो गया एंड इतना कुछ। एंड यहाँ से मैं राइट के ऊपर क्लिक करूँगा और आप लोग इसको जहाँ पर ऐड करना चाहते हो वहाँ पर ऐड कर सकते हो। फिलहाल इसके साइज को मैं थोड़ा सा छोटा करूँगा एंड अगर आप लोग यहाँ पर ऐड करना चाहते हो तो यहाँ पर आप लोग ऐड कर सकते हो। अगर आपको ऊपर ऐड करना है तो यहाँ पर भी आप लोग ऐड कर सकते हो। लेकिन अगर आपको अपनी बॉडी के पीछे ऐड करना है वो भी मैं आपको आगे बताऊँगा। लेकिन जैसे कि अगर आप लोग यहाँ पर ऐड करते हो लेकिन आपका ये जो टेस्ट है इसमें थोड़ा सा डार्कन कलर आप लोग लाना चाहते हो तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको फिर से इंपोर्ट के ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ से हम लोग एक पीएनजी को ले लेंगे। इस पीएनजी का Link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा एंड यहाँ से हम इस पीएनजी को ले लेंगे एंड यहाँ पर। Then इसके बाद में आपको क्या करना है, इसको यहाँ से इधर साइड में हम यहाँ से फुल स्क्रीन में कर देंगे कुछ इस टाइप से एंड ऐसे। एंड अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको लेयर वाले आइकन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पर जो आपका टेक्स्ट है इसमें आपको एक पेंसिल का आइकन दिखेगा तो यहाँ से आपको इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको फॉन्ट के ऊपर क्लिक कर देना है एंड ये जो आपका टेक्स्ट होगा ये सबसे ऊपर आ जाएगा। तो यहाँ पर जो हमारी शैडो है पीछे वो भी यहाँ पर लग चुकी है, तो इसको मैं थोड़ा सा नीचे साइड में कर दूंगा कुछ इतना। एंड आप लोग इस तरीके से कुछ इस टाइप का थंबनेल बना सकते हो। एंड अगर आपको कोई पीएनजी वगैरह ऐड करना है, कोई इमोजी ऐड करना है तो यहाँ से आपको क्या करना है, यहाँ से आपको प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है एंड यहाँ से हम एक न्यू टेक्स्ट को ले लेंगे एंड आपको इसके ऊपर डबल टैप करना है। एंड अगर आप लोग यहाँ से कोई इमोजी लगाना चाहते हो तो यहाँ से आप लोग कोई इमोजी भी लगा सकते हो, जैसे कि इसको मैं यहाँ से लगाऊंगा एंड यहाँ से मैं ओके के ऊपर क्लिक कर दूंगा एंड इसका जो साइज है वो यहाँ से मैं बड़ा करके इसको मैं एक यहाँ पर ऐड कर दूंगा एंड एक मैं कॉपी करके यहाँ पर ऐड कर दूंगा कुछ यहाँ पर। एंड यहाँ पर हमारी इमोजी भी लग चुके हैं। लेकिन अगर आपको अपने बॉडी के पीछे लिखना है तो आपको क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर सबसे पहले आपको बैक में जाना पड़ेगा। तो यहाँ से मैं क्या करूँगा, ये जो हमारी फ़ोटो है इनको सारा कुछ मैं डिलीट कर दूँगा, कुछ सॉरी मैंने टेक्स्ट डिलीट कर दिया। एंड ये जो हमारी पीएनजी है इसको मैं सारा कुछ डिलीट कर दूँगा एंड इसको मैं भी डिलीट कर दूंगा अपनी फ़ोटो को। Then इसके बाद में आपको क्या करना है, इसकी जो शैडो है अपने हमारे टेक्स्ट की, इसको हम लोग यहाँ से ऑफ कर देंगे। Then इसके बाद में आपको क्या करना है, आपको जो भी अपने थंबनेल में लिखना है वो आपको यहाँ पर इस टाइप से लिख लेना है, जिस टाइप से मैंने लिखा। जैसे कि मेरे को अपने थंबनेल में लिखना है my first vlog, तो यहाँ पर मैंने लिख लिया। Then इसके बाद में यहाँ पर इसका जो बैकग्राउंड है वो यहाँ पर आपको रिमूव कर देना है। एंड अब आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आपको शेयर वाले आइकन पे क्लिक करना है एंड आपको इसको यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। एंड यहाँ पर मैंने डाउनलोड कर लिया। Then इसके बाद में आपको क्या करना है, इसको यहाँ से आपको कट कर देना है। और अब आपको अपने मोबाइल में यहाँ पर पिक्सार्ट एप्लीकेशन को यहाँ से ओपन करना है। एंड यहाँ पर ओपन करने के बाद में यहाँ पर आपको प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है। एंड यहाँ पर आपको एडिट है फोटो के ऊपर क्लिक करना है। एंड अब आपको यहाँ पर क्या करना है, आपका जो थंबनेल वाला फ़ोटो है उसको आपको यहाँ पर ले लेना है। तो जैसे कि यहाँ से मैं इस फोटो को ले लूँगा एंड यहाँ पर मैंने अपने फ़ोटो को ले लिया है। Then इसके बाद में अगर आप लोग नीचे साइड में देखोगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा ऐड फोटो का, तो यहाँ से आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। एंड अब ये जो आपका टेस्ट होगा उसको आपको यहाँ पर ले लेना है। तो यहाँ से मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा एंड यहाँ से मैं ऐड के ऊपर क्लिक कर दूंगा। एंड यहाँ पर जो हमारा टेस्ट होगा वो यहाँ पर ऐड हो चुका है। तो इसके साइज को आपको सबसे पहले थोड़ा सा बड़ा करना है एंड मैं कुछ न, इतना बड़ा कर दूंगा थोड़ा सा और। एंड अब जैसे कि मैं इसको यहाँ पर ऐड करना चाहता हूँ यहाँ पर, लेकिन ये हमारी बॉडी के ऊपर है तो ये हमारी बॉडी के पीछे कैसे जाएगा, तो यहाँ से आपको थोड़ा सा मैं थोड़ा सा और ऊपर कर दूंगा एंड कुछ इतना। एंड अब आपको यहाँ पर क्या करना है, अगर आप लोग यहाँ पर ऊपर साइड में देखोगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा इरेज का। सॉरी, मैं यहाँ से इसके ऊपर अपने टेस्ट के ऊपर क्लिक करूँगा एंड यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा इरेज का। ये जो आपको आइकन दिख रहा है आपको इसके ऊपर यहाँ से क्लिक करना है। एंड जब आप लोग इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको नीचे साइड में इरेज का ऑप्शन दिखेगा, तो यहाँ से आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। एंड यहाँ पर आपके सामने इस टाइप का ऑप्शन आ जाएगा, तो इनको आपको हंड्रेड रखना है एंड इसके साइज को आप लोग अपने हिसाब से रख सकते हो। तो अब आपको यहाँ पर क्या करना है, आपकी जो बॉडी है आपको अपनी बॉडी से ये जो आपको इस टाइप से इरेज कर देना है। ये जो आपका टेस्ट होगा ये आपको अपनी बॉडी से यहाँ से रिमूव कर देना है। तो आपको कुछ इस टाइप से यहाँ पर इरेज कर देना, जैसे कि यहाँ पर मैं करता हूँ। एंड यहाँ पर जैसे कि ज़्यादा हो गया तो यहाँ से आपको रिमूव के ऊपर क्लिक करना है एंड इसके साइज़ को मैं थोड़ा सा छोटा करूँगा एंड आपको फिर से इस टाइप से यहाँ पर इसको ऐड कर देना कुछ इस टाइप से। Then इसके बाद में फिर से आपको इरेज के ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ से हम लोग यहाँ से इसको रिमूव कर देंगे। पहले मैं थोड़ा थोड़ा सा ज़्यादा कर देता हूँ एंड वहाँ पर मैं फिर से रिमूव कर दूँगा एंड यहाँ पर मैंने कर दिया। एंड अब मैं यहाँ से रिमूव के ऊपर क्लिक करूँगा एंड अब आपको यहाँ पर अच्छी तरीके से इरेज यहाँ पर कर लेना है। कुछ मैं इस टाइप से कर दूंगा एंड आपको इसी टाइप से यहाँ पर कर लेना है। एंड यहाँ पर मैंने सही तरीके से कर दिया है। एंड इरेज करने के बाद में आपको यहाँ पर राइट के ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पर जो हमारा थंबनेल है वो यहाँ पर रेडी हो चुका है। तो जैसे कि यहाँ पर आपको एक डाउनलोड का आइकन दिखेगा, तो यहाँ से आपको इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पर जो आपका थंबनेल होगा वो यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगा। तो आप लोग इसी तरीके से व्लॉगिंग थंबनेल बना सकते हो, जो कि मैंने आज की इस वीडियो में आपको बता दिया है। तो अगर भाई ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना। तो अब मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।